नमस्कार साथियों, मैं राजीव यादव MG CLASSESS के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आज का हमारा वीडियो है रसायन शास्त्र से संबंधित। रसायन शास्त्र में क्या रासायनिक अभिक्रियाएं, जिसके अंतर्गत हम देखते हैं रासायनिक परिवर्तन, भौतिक परिवर्तन, विस्थापन अभिक्रिया, द्विविस्थापन अभिक्रिया या जो चार्ल्स, एवोगैड्रो, बॉयल, इन सब के जो नियम हैं, इस वीडियो के अंतर्गत इन सभी पर हम चर्चा करेंगे। हमारा टॉपिक है क्या? रासायनिक अभिक्रिया। ये जो रासायनिक अभिक्रिया है, रासायनिक अभिक्रिया में हम क्या पढ़ते हैं? रासायनिक और भौतिक परिवर्तन। जो रासायनिक परिवर्तन होता है, इसकी हम यदि परिभाषा की बात करें कि रासायनिक परिवर्तन किसे कहते हैं, वैसा परिवर्तन जो जिसमें वस्तु की अवस्था में ही तथा गुणों में ही परिवर्तन हो जाए, अवस्था के साथ साथ उसका जो गुण होता है उसके गुण में भी परिवर्तन हो जाए, उसे हम बोलते हैं रासायनिक परिवर्तन। या जो परिवर्तन एक बार किसी वस्तु के साथ हो जाए फिर वापस उसे पुनः पूर्व स्थिति में ना लाया जा सके, उस स्थिति को या उस परिवर्तन को हम बोलते हैं रासायनिक परिवर्तन। कैसे? जैसे दूध का दही बनना, क्या है एक प्रकार का रासायनिक परिवर्तन। हम दूध से एक बार यदि दही बन गया तो हम दही से दूध नहीं बना सकते। यानी कि ऐसे तमाम उदाहरण जो इस तरीका से परिवर्तन हुआ कि उसको पुनः पहले की स्थिति में वापस ना लाया जा सके, उसे बोला जाता है रासायनिक परिवर्तन। जैसे दूध का दही बनना। इसके अलावा यदि हम बात करें पाचन की अभिक्रिया या मोमबत्ती का जल जाना, मोमबत्ती का जलना भी किसका उदाहरण है? रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है। पाचन की अभिक्रिया भी किसका उदाहरण है? रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है। पाचन अभिक्रिया। ईंधन का जलना, ईंधन एक बार जल जाएगा तो क्या वापस उसको ईंधन बनाया जा सकता है? बिल्कुल नहीं बनाया जा सकता है। या लोहे में जंग लग जाना, जंग यानी कि लोहे में जंग लग जाना, क्या एक बार लोहे में यदि जंग लग गई तो क्या वह पूर्व स्थिति में पुनः वापस सही क्वालिटी में हो सकता है? नहीं हो सकता है। इसके बाद यदि हम मोम का जल जाना, मोम एक बार जल गई, वह उसका धुआँ बन गया, फिर वापस उससे मोम नहीं बनाई जा सकती है। यदि हम बात करें कपूर का जलना, ये भी किसका उदाहरण है? रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण होता है। या कुल मिला के ऐसा परिवर्तन जो एक बार किसी वस्तु के साथ हो जाए उसे पुनः पहले की स्थिति में ना लाया जा सके, उसे हम बोलेंगे रासायनिक परिवर्तन। फिर यदि हम बात करें भौतिक परिवर्तन, भौतिक परिवर्तन में क्या होता है? इसमें सिर्फ वस्तु की अवस्था में परिवर्तन होता है, ना कि उसके गुणों में। उसके गुणों में कोई परिवर्तन नहीं होता है, मात्र उसकी अवस्था में ही परिवर्तन होता है। ऐसे परिवर्तन को हम बोलते हैं भौतिक परिवर्तन। जैसे किसी वस्तु के सिर्फ रूप बदले, जैसे पानी का बर्फ बन जाना, पानी से बर्फ बन जाएगी, बर्फ से वापस हम पानी बना सकते हैं। किस प्रकार का परिवर्तन कहलाएगा? भौतिक परिवर्तन कहलाएगा। या जल का वाष्प बनना, जल का वाष्प बन जाएगा, उसे संघनन की क्रिया के माध्यम से पुनः हम जल बना सकते हैं। या मोमबत्ती का पिघलना, मोमबत्ती पिघल जाएगी, उस पिघली हुई मोम का हम वापस मोम बना सकते हैं। मोम का गलना या पिघलना क्या होता है? भौतिक परिवर्तन होता है। जल का बर्फ बन जाना, जल से बर्फ बना सकते हैं, बर्फ से जल बना सकते हैं, परिवर्तन कोई दिक्कत नहीं है। कपूर का ऊर्ध्वपातन, ऊर्ध्वपातन की क्रिया अलग होती है और जलने की प्रक्रिया अलग होती है। यहाँ हमने रासायनिक में पढ़ा है कपूर का जलना, ऐसे ही हमने इधर, इधर पढ़ा है मोम का जलना। इधर लेकिन भौतिक पे क्या रहेगा? मोम का गलना, जला नहीं है, सिर्फ गला है, वह पिघल गया है। इधर इसे जला नहीं है, इसका क्या हो गया? ऊर्ध्वपातन हो गया। इसलिए किस परिवर्तन में आएगा? है भौतिक परिवर्तन में आएगा। जल का बाष्प में बदल जाना, बाष्प बदलेगा, बाष्प बन जाएगा, पुनः उसको हम जल में परिवर्तित कर सकते हैं। ये होता है क्या? भौतिक परिवर्तन। इसके बाद यदि हम एक दो पॉइंट की और बात करें, अभिकार अभिकारक होता है तथा उत्पाद होता है। क्या होता है? अभिकारक और उत्पाद। अभिकारक क्या कहलाता है? रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाला जो तत्व होता है उसे क्या बोलते हैं हम? अभिकारक। जो रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेता है उसे अभिकारक, तथा अभिक्रिया के फलस्वरूप जो नया तत्व बनता है, पदार्थ बनता है, उसे बोलते हैं उत्पाद। अब इधर देखेंगे रासायनिक अभिक्रिया क्या होती है। रासायनिक अभिक्रिया, रासायनिक अभिक्रिया कितने प्रकार की होती है? रासायनिक अभिक्रिया में कोई ना कोई क्रिया या कोई ना कोई भाग लेता है तत्व, तो उसके बाद कुछ परिवर्तन होता है, उसे हम बोलते हैं रासायनिक अभिक्रिया। जैसे ऊष्माशोषी अभिक्रिया, कौन सी अभिक्रिया है? ऊष्माशोषी अभिक्रिया। ऊष्माशोषी अभिक्रिया में क्या होगा? इसमें सतह जो रहती है उस सतह का तापमान कम हो जाता है। तापमान कैसा होगा? कम हो जाएगा और वस्तु को, वस्तु इसमें ऊष्मा का अवशोषण करती है, वस्तु ऊष्मा का अवशोषण करती है तथा सतह का तापमान कम हो जाता है। जैसे बाष्प उत्सर्जन तथा बाष्पीकरण की क्रिया, जो बाष्प उत्सर्जन और बाष्पीकरण की अभिक्रिया है, यह क्या है? एक प्रकार की ऊष्मा शोषी अभिक्रिया। ऊष्मा शोषी अभिक्रिया में वस्तु को ऊष्मा प्राप्त होती है, यानी वस्तु ऊष्मा का अवशोषण कर लेती है। इसको हम कैसे याद रखेंगे? ऐसे करो, जैसे मान लेते हैं कोई भूखा व्यक्ति है, आप में से कोई देख लो, आप में से कोई भूखा भूखा है आप में से। अब क्या हो रहा है, आप पहले से एक तो भूखे हो, अब आपसे यदि कोई काम का बोल दे तो इसमें क्या होगा, आपको गुस्सा आएगा। लेकिन ऊष्मा शोषी में क्या हो रहा है, आपसे भैया किसी ने काम का नहीं बोला, आप भूखे हो, मम्मी ने आपसे बोला, आप बैठे हुए हो, मम्मी ने बोला कि जाओ बेटा वहाँ पर मस्त खीर रखी हुई है या कुछ भी पकवान रखे हुए हैं, या मम्मी खुद ला के पकवान आपको दे दें, आपने पकवान खा लिए तो आपको क्या मिली? आपको ऊष्मा मिली।
जब ऊष्मा मिली तो आपका टेम्परेचर कैसा हो जाएगा? आपका टेम्परेचर कम हो जाएगा। जब भूख लगी थी तो आपका टेम्परेचर हाई था, लेकिन जब आपको कुछ पकवान खाने के लिए मम्मी ने दे दिए तो क्या होगा? आपका टेम्परेचर कम हो जाएगा। आपने क्या की? ऊष्मा का अवशोषण कर लिया, कुछ खा लिया यानी कि ऊष्मा एनर्जी आपको मिल गई, यानी कि ऊष्मा का अवशोषण कर लिया। यही क्या होगी? ऊष्मा शोषी अभिक्रिया, कि जब सतह का तापमान कम हो जाए, ऊष्मा का अवशोषण हो जाए, तो वहाँ कौन सी अभिक्रिया होती है? ऊष्मा शोषी अभिक्रिया। अब यदि हम बात करें ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया, ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया में क्या होता है? सतह का तापमान बढ़ जाता है, ऊष्मा का उत्सर्जन हो जाता है। जैसे विखंडन की अभिक्रिया या जल में चूना, जल में चूना डालते हैं तो कैसे ऊष्मा निकलती है, या हम बात करें जल में कार्बन डाइऑक्साइड मिलाते हैं तो वो तब भी कैसे होती है? ऊष्मा निकलती है। जैसे, जैसे भूखे उस टाइम थे ऊष्मा शोषी अभिक्रिया में, ऐसी भूखे मान लेते हैं कब है? ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया में। एक तो आप भूखे हो तो आपका तापमान कैसा है? ज़्यादा है। ऊपर से मम्मी ने भैया पकवान नहीं दिए, मम्मी ने क्या बोला कि जाओ बेटा कोई काम दे दिया कि स्टैंड पर से जाओ कुछ सामान लेके आ जाओ। मम्मी को कुछ सामान की ज़रूरत है, मम्मी ने बोला जाओ वो वहाँ से सामान लेके आ जाओ। आपको क्या आएगी? गुस्सा आएगी। एक तो आप भूखे, ऊपर से काम मिल गया तो क्या होगा? आपकी सतह का तापमान बढ़ जाएगा। आप ऊष्मा क्या करोगे? उत्सर्जित करोगे। जब ऊष्मा उत्सर्जित करोगे तभी तो तापमान बढ़ेगा। यानी कि ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया में क्या होगा? ऊष्मा का उत्सर्जन होता है तथा सतह का तापमान बढ़ जाता है। सतह का तापमान ही बढ़ेगा तथा ऊष्मा का उत्सर्जन भी होता है। अतः ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया में ऊष्मा का उत्सर्जन होता है। जैसे विखंडन, जल में चूना मिला देना या जल में कार्बन डाइऑक्साइड मिला देना इत्यादि। इसके बाद यदि हम बात करें कौन सी अभिक्रिया? विस्थापन अभिक्रिया। ये जो विस्थापन अभिक्रिया होती है इसमें क्या होता है, एक का एक का अभिकारक दूसरे अभिकारक के साथ क्रिया कर लेता है। एक जो अभिकारक रहेगा वह दूसरे अभिकारक के साथ क्रिया कर लेता है। जैसे एक है ए, एक है बी सी। अब जो ए है यह किससे अभिक्रिया करेगा? सी से अभिक्रिया करेगा। कैसा क्या बन जाएगा? ए सी और बी अकेला रह जाएगा। इसे बोलते हैं हम विस्थापन अभिक्रिया। जैसे हम बात करें जिंक की और सल्फ्यूरिक अम्ल की यदि हम क्रिया कराते हैं तो क्या क्या बन जाता है? जिंक सल्फेट प्लस हाइड्रोजन अलग से बाहर निकल जाता है। क्या हुआ इसमें? ए यानी कि जिंक, बी सी यानी कि हाइड्रोजन और सल्फाइड, तो इधर क्या होगा? Z N S O four plus hydrogen किसमें बाहर निकल जाता है। ठीक है, इसके बाद यदि हम बात करें द्विविस्थापन अभिक्रिया, जहां पर दो अभिकारों का आदान प्रदान हो, दो अभिकारक एक दूसरे के साथ रिएक्शन करें, उसे बोला जाता है द्विविस्थापन अभिक्रिया। जैसे A B plus C D equal to क्या बनेगा इसके बाद A D plus C B. ये फॉर्मूले याद रखना, इसके बाद आपके सामने कोई भी सूत्र आ जाएगा आप उसको आसानी से कर पाओगे। जैसे हमने लिया यहाँ पर copper chloride C U C L two plus क्या लिया, silver nitrate A G two A G N O three. इसके बाद क्या बनेगा, ए और डी चाहिए हमें, यानी कि कॉपर और एन ओ थ्री चाहिए, ए आ जाएगा। फिर इसके साथ सी और बी चाहिए, यानी कि हमें ए जी और सी एल टू चाहिए। क्या आ गया, कॉपर नाइट्रेट यानी कि सी यू एन ओ थ्री का whole twice plus two A G C L यानी कि सिल्वर क्लोराइड। अब ये होल ट्वाइज कहाँ आया, क्योंकि इसके साथ दो थे, N O, N O three के साथ दो थे, इधर ए जी के साथ दो है तो इधर भी ए जी के साथ दो आ गया, इधर सी एल के साथ दो है तो इधर भी सी एल के साथ दो आ गया, यानी कि ये अभिक्रिया संतुलित हो गई। संतुलित अभिक्रिया के लिए क्या होता है, दोनों साथ, दोनों साइड के अभिकारक, अ, कैसे होने चाहिए, समान होने चाहिए, ठीक है। इसके बाद यदि हम बात करें उत्क्रमणीय अभिक्रिया और अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया। अब ये जो उत्क्रमणीय अभिक्रिया होती है यह दोनों दिशाओं में संपन्न होती है, या हम बोल सकते हैं उत्क्रमणीय अभिक्रिया एक प्रकार की भौतिक परिवर्तन है। उत्क्रमणीय अभिक्रिया एक प्रकार का क्या है, भौतिक परिवर्तन है। जो घटनाएँ भौतिक परिवर्तन में होती है वही, अ, जो घटना है वह उत्क्रमणीय अभिक्रिया में होती है, जैसे जल का बर्फ, बर्फ का जल इत्यादि, दोनों दिशाओं में संपन्न हो सके। यदि दूसरी हम बात करें अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया, अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया सेम टू सेम रासायनिक परिवर्तन की तरह होती है, जो मात्र एक दिशा में संपन्न होगा, दोनों दिशाओं में संपन्न नहीं होगी, उसे क्या बोलेंगे हम, अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया। ये तो यहाँ तक की कहानी हो जाती है हमारी अभिक्रियाओं की या रासायनिक परिवर्तन वगैरह की। इसके बाद यदि हम बात करें गैस, आदर्श गैस और वास्तविक गैस। गैस क्या होती है? गैस का ना तो कोई निश्चित आकार होता है, ना कोई निश्चित आयतन होता है, ना कोई उस पर निश्चित दाब होता है। उसे हम क्या बोलते हैं, गैस बोलते हैं, जो खुली रहती है, कोई निश्चित कुछ भी नहीं रहता है उसका, उसे हम बोलते हैं गैस। अब ये जो आदर्श गैस है उसे किस, आदर्श गैस किसे कहा जाता है, तो आदर्श गैस बोला जाता है ऐसी गैस जो पात्र की दीवारों पर किसी प्रकार का कोई बल आरोपित ना करे, उसे आदर्श गैस बोलेंगे। आप बताओ क्या ऐसा संभव है कि कोई गैस किसी पात्र में है और उस पात्र की दीवारों पर किसी प्रकार का कोई बल आरोपित ना करे? ऐसा संभव नहीं है। यानी कि दुनिया में कोई भी गैस आदर्श गैस नहीं है। हाँ, वो बात अलग है कि कुछ गैसें एक निश्चित ताप, तापमान और दाब पर, नियत दाब और ताप पर क्या करती हैं, आदर्श गैस की भांति, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह है, ये हाइड्रोजन है, ये आदर्श गैस की भांति व्यवहार करती हैं। जैसे आप लोग भी क्या आदर्श हैं? आप लोग ये दिखाते हो भैया कि आप बहुत ही आदर्श हो अपने घर परिवार मोहल्ले वालों की नज़रों में, आप कैसे हैं, बहुत ही आदर्श। लेकिन हकीकत में आप आदर्श नहीं होते हैं। हकीकत में तो आप क्या हैं ये आपके मित्रगण ही जानते हैं, होता है कि नहीं होता है। लेकिन एक आपके ऊपर निश्चित दाब रहता है, एक निश्चित ताप रहता है कि घर वालों का डर रहता है कि आप कहीं बाहर जा रहे हो, ऐसा ना हो कोई घर का व्यक्ति देख ले, तो आप आदर्श तो नहीं हो लेकिन आदर्श बनने का क्या करोगे, गुण दिखाओगे। आदर्श बनने का कहीं ना कहीं लक्षण प्रतीत या उसको व्यक्त करते हो। ऐसे ही होता है आदर्श गैस का। आदर्श गैस होती नहीं है, लेकिन कुछ गैसें हैं जो कुछ कंडीशन पर आदर्श गैस की भांति व्यवहार करती हैं। अब जो गैस होती है, कोई भी गैस होती है, उनमें तीन उसके मूलभूत यानी तीन चीज़ों पर निर्भर करती है। कौन कौन सी? ताप पर यानी टेम्परेचर पर, दाब यानी कि प्रेशर, वॉल्यूम यानी कि आयतन पर। तीन चीज़ों यानी कि गैसों के तीन प्रमुख गुण होते हैं। अब इन गुणों के आधार पर कुछ नियम वैज्ञानिकों ने कुछ नियम प्रस्तुत किए हैं। कौन कौन से नियम? जैसे हम बात करेंगे चार्ल्स का नियम। किसका नियम? चार्ल्स का नियम। अब ये जो चार्ल्स का नियम है, चार्ल्स साहब ने क्या बोला कि स्थिर दाब पर, किस पर? स्थिर दाब पर किसी गैस का आयतन उसके ताप के अनुक्रमानुपाती होता है। स्थिर दाब पर किसी गैस का आयतन उसके ताप के अनुक्रमानुपाती होता है। ये किसने बोला? चार्ल्स साहब ने। चार्ल्स ने बोला कि हमें किसको स्थिर रखना है? ताप को स्थिर रखना, सॉरी दाब को स्थिर रखना है। इससे इन्होंने क्या बनाया? टी अनुक्रमानुपाती भी, क्योंकि उसके क्या है, दाब और ताप, आयतन आपस में कैसा है, ताप और आयतन अनुक्रमानुपाती है। जब इसको हम सॉल्व करेंगे, अनुक्रमानुपाती का चिन्ह हटेगा तो यहाँ कोई ना कोई कांस्टेंट आएगा। कांस्टेंट हटा के हम क्या लिख देंगे इसको, टी वन बटे वी वन बराबर टी टू बटे वी टू. ये यहाँ पर चार्ल्स के नियम का फाइनल में फॉर्मूला बन जाता है। अब यदि हम बात करें इसको याद कैसे करेंगे, तो चार्ल्स से हमें समझ में आ रहा होगा चाली शब्द। अक्सर हम बोल देते हैं, हमारे घर परिवार में जो कुछ बच्चे होते हैं वह अक्सर कुछ चाली होते हैं, होते हैं कि नहीं होते हैं, तो हम उस पर क्या कर देते हैं, उन पर एक निश्चित दाब लगा देते हैं। उनके ऊपर कोई ना कोई एक दाब रहता है कि भैया घर में किसी ना किसी व्यक्ति से डरता है कोई व्यक्ति, कि भैया चाचा से, दादा से, पापा से, मम्मी से, बुआ से, कोई ना कोई बच्चा किसी ना किसी से डरता है, यानी उसके ऊपर एक निश्चित दाब रहता है। यदि वह दाब निश्चित रहेगा तो उसका ताप और आयतन दोनों एक दूसरे का अनुक्रमानुपाती रहेंगे कि यदि ताप बढ़ेगा तो आयतन ऑटोमेटिक बढ़ जाएगा, यदि आयतन बढ़ेगा तो ताप ऑटोमेटिक बढ़ जाएगा। ये क्या है? चार्ल्स का नियम। आप चार्ल्स से इतना याद रखो, चार्ल्स यानी चाली, चाली यानी कि बच्चे, बच्चों पर किसी न किसी प्रकार का निश्चित दाब होता है, तो क्या कर दिया हमने वहाँ पर, एक निश्चित दाब कर दिया। दाब क्या है इस कंडीशन में? नियत है। ये हो जाता है चार्ल्स का नियम। इससे क्या फॉर्मूला बनता है? टी वन बटे वी वन बराबर टी टू बटे वी टू. अब अगला नियम यदि हम बात करें बॉयल का नियम। किसका नियम? बॉयल का नियम। बॉयल के नियम में क्या बोलते हैं? बॉयल साहब बोलते हैं कि स्थिर ताप पर, स्थिर क्या है? ताप। स्थिर ताप पर किसी गैस का आयतन उसके दाब के व्युत्क्रमानुपाती होता है।
क्या है इसमें स्थिर? बॉयल के नियम में ताप को स्थिर रखा है तथा आयतन है जो वह दाब के व्युत्क्रमानुपाती होता है। आयतन किसके? दाब के व्युत्क्रमानुपाती होता है। इससे क्या बनेगा? ऐसे सेम कंडीशन, यहाँ से अनुक्रमानुपाती हटेगा तो यहाँ कोई कांस्टेंट आएगा, कांस्टेंट आएगा, इसका मल्टीप्लाई करेंगे हम तो V और P का गुणा हो जाएगा, तो वी वन बटे वी वन पी वन बराबर वी टू पी टू, एक इसका फाइनली फॉर्मूला बन जाता है, चार्ल्स बॉयल्स के नियम का फॉर्मूला बन जाता है। अब इसको कैसे याद रखें? चार्ल्स को तो हमने चालीस से बच्चों से याद रख लिया, यहाँ हम कैसे रहा बॉयल से समझ में आ रहा है कोई किसी चीज़ को हम बॉयल करते हैं ना, उबालते हैं, जैसे पानी रख दिया बड़े भगोने में हमने गैस पर कहीं भट्टी पर दूध को रख दिया, बॉयल कर रहे हैं, हमने एक ताप को फिक्स कर दिया, ताप को हमने स्थिर कर दिया कि इतने ताप पर इसको उबलना है। तो अब क्या होगा, यदि उसका हम आयतन बढ़ाएंगे, उसका हम आयतन बढ़ाएंगे तो उसका दाब कैसा हो जाएगा, कम हो जाएगा। या उसका हम दाब क्या करेंगे, ज़्यादा करेंगे, दाब ज़्यादा करेंगे तो उसका आयतन बढ़ जाएगा, आयतन फैलेगा। और यदि उसका हम दाब कम कर देंगे तो आयतन कैसा हो जाएगा, आयतन ज़्यादा हो जाएगा। यानी कि यदि हम दाब बढ़ाएंगे तो आयतन कम होगा और यदि दाब को कम करेंगे तो आयतन ज़्यादा हो जाएगा। जैसे हम बात करें, एक कुछ पात्र है उसमें हमने दूध को गर्म कर रहे हैं, हमने उसका टेम्परेचर जो है, ताप जो है फिक्स कर दिया। अब यदि हम उस पर किसी प्रकार का दाब लगा दें, दाब को बढ़ा दें, दाब को बढ़ाएंगे तो क्या होगा, आयतन ऑटोमेटिक कम हो जाएगा, आयतन कम हो जाएगा। यदि हमने दाब को कम कर दिया, उसके ऊपर से किसी प्रकार कोई भी पात्र है उस पात्र को हटा दिया तो क्या होगा, आयतन ऑटोमेटिक उसका बढ़ जाएगा, आयतन बढ़ेगा यानी कि वह फैलने लगेगा, उबल जाएगा, ऊपर उफान भी आ सकता है, ठीक है ना। इसको हम क्या बोलेंगे, बॉयल का नियम। फिर इसके बाद हम आते हैं गैलूसाक के नियम पर। अब यहाँ ऐसे याद रखना है कि चार्ल्स साहब आए पहले, फिर बॉयल आए, इन्होंने चार्ल्स ने किसको, दाब को स्थिर रख दिया, बॉयल ने ताप को स्थिर रख दिया। अब एक चीज़ बचा क्या, आयतन। तो ये हमारे भैया आए जो गैलूसाक जी आए, इन्होंने क्या किया, हम अब कुछ नया स्थिर रखते हैं। इन्होंने क्या स्थिर रख दिया, इन्होंने आयतन को स्थिर रख दिया। क्या रखा है इन्होंने, बोला स्थिर आयतन पर किसी गैस का दाब उसके ताप के अनुक्रमानुपाती होता है। किसका दाब जो है वह ताप के अनुक्रमानुपाती होता है। किसने कहा, गैलूसाक ने कहा। इससे वही सेम इस जैसा अनुपात, अनुपात का चिन्ह हटेगा, कांस्टेंट आएगा, कांस्टेंट की जगह यानी कांस्टेंट हटा के हम क्या करेंगे, पी वन बटे टी वन बराबर पी टू बटे वी टू, एक टी टू, क्या हो जाएगा ये, इसका गैलूसाक का नियम या गैलूसाक का समीकरण प्राप्त हो जाता है। इसका वही याद रखो, चार्ल्स में दा, दाब निश्चित हो गया, बॉयल में टेम्परेचर स्थिर हो गया, स्थिर हो गया, तो इसमें बचा हुआ आयतन, तो इसमें आयतन स्थिर हो जाएगा। फिर एक आते हैं कौन, एवोगैड्रो। एवोगैड्रो ने देखा भैया ये चार्ल्स आया, इसने दाब को स्थिर रखा, बॉयल आया, इसने किसको, ताप को स्थिर रख दिया, गैलूसाक भी आया, इसने आयतन को स्थिर रख दिया, हमारे पास तो भैया बचा ही नहीं, हम क्या करें।
तो इसने भैया क्या बोला कि हम दो चीज़ों को स्थिर रख दें, स्थिर ताप एवं स्थिर दाब पर। हम ताप भी स्थिर रखेंगे और दाब भी स्थिर रखेंगे। तो इसने बोला स्थिर ताप तथा स्थिर दाब पर किसी गैस का जो आयतन है उसमें मोलों की संख्या के अनुक्रमानुपाती होता है। क्या होता है? उसमें मोलों की संख्या के अनुक्रमानुपाती होता है। सेम यहाँ अनुक्रमानुपाती का चिन्ह हटेगा, कांस्टेंट आएगा, तो वी वन बटे एन वन बराबर वी टू बटे एन टू यहाँ पर प्राप्त हो जाएगा। ये रहा हमारा किसका, चार्ल्स का, बॉयल्स का, गैलूसाक का, एवोगैड्रो का नियम। गैस क्या होती है, आदर्श गैस क्या होती है, वास्तविक गैस क्या होती है, वास्तविक गैस क्या होती है। अच्छा, इसको हम शायद भूल गए हैं। वास्तविक गैस क्या होती है? वास्तविक गैस वह होती है जो किसी पात्र की दीवारों पर दाब, दाब लगाए, कोई पात्र है उसकी दीवारों पर बराबर तरीका से दाब लगाए, उसे हम क्या बोलेंगे? आदर्श गैस, सॉरी उसे वास्तविक गैस। हकीकत में जो होता है वही उसको यानी कि वास्तविक गैस बोला जाता है। आज की वीडियो में हमने देखा रासायनिक अभिक्रियाओं के बारे में कि रासायनिक परिवर्तन क्या है, भौतिक परिवर्तन क्या है, रासायनिक अभिक्रिया के अंतर्गत ऊष्माशोषी अभिक्रिया, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, विस्थापन अभिक्रिया, द्विविस्थापन अभिक्रिया, उत्क्रमणीय अभिक्रिया, अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया। उसके बाद हमने गैस, आदर्श गैस, वास्तविक गैस देखा। इसके बाद हमने गैसों से संबंधित समीकरण, चार्ल्स का, बॉयल्स का, एवोगैड्रो का और गैलूसाक का नियम के बारे में हमने पढ़ा। उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। साथ ही यदि आपको वीडियो पसंद आता है तो आप वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तथा ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में वीडियो को शेयर कीजिए। और यदि आपको इसका पीडीएफ चाहिए है तो ज्वाइन कीजिए MG CLASSES का टेलीग्राम, MG CLASSES OFFICIAL का टेलीग्राम चैनल, जहां पर आप जाएंगे फाइल ऑप्शन में जाकर सर्च करेंगे तो आपको हर एक टॉपिक की वीडियो, हर एक टॉपिक की पीडीएफ वहां से प्राप्त हो जाएगी। धन्यवाद।